Hello everyone, welcome to the class, welcome to HN ADHYAYAN. So आज मैं आप सबके साथ में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाली हूँ जो आप सभी फेस करते हैं, जो कि होता है आपका इंटरव्यू। ठीक है, सो इंटरव्यू के ऊपर आज हम बात करेंगे कि इंटरव्यू में क्या-क्या प्रश्न, क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी के ASSISTANT PROFESSOR के लिए अप्लाई करते हैं। सो यस, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है। सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है। वीडियो को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं ASSISTANT PROFESSOR के लिए, ugc net के लिए, jrf के लिए, पीएचडी के लिए ऑफ कोर्स। तो आप इस चैनल को शेयर भी कर सकते हैं, ये वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन, जबकि हम बात करते हैं ASSISTANT PROFESSOR बनने की। तो जैसा आप सबको पता है कि ASSISTANT PROFESSOR बनने के लिए हमें net jrf की जरूरत होती है। ठीक है, तो net jrf का पहला जो सीढ़ी है वो हमारे आप जो एप्लीकेशन है उससे आप ले सकते हैं अफोर्डेबल प्राइजेस में। सबसे पहले आपको net jrf तो क्लियर करना ही पड़ेगा अगर आप ASSISTANT PROFESSOR के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या अप्लाई कर रहे हैं किसी भी यूनिवर्सिटी में, चाहे वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो स्टेट हो, चाहे वो डीम्ड हो, चाहे वो प्राइवेट हो, कोई भी यूनिवर्सिटी हो, सबके लिए आपको ugc net qualify करना पड़ेगा या jrf होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज मैं आप सबको बताती हूँ कि यहाँ पे इस बैच में आपको क्या-क्या मिलेगा। जैसे कि आप सब देख रहे हैं इस बैच में मैं आप सभी के साथ में हूँ। मैं आप सबको सारे के सारे 10 के 10 यूनिट्स कंप्लीट कराने वाली हूँ। 3 इन 1 बैच है ये, ठीक है, जिसमें आपको PYQs, test and class सब कुछ एक ही प्लेटफॉर्म पे मिलने वाला है। आपको किसी और प्लेटफॉर्म को या कहीं और नोट्स को देखने की जरूरत नहीं है, आपको इसी प्लेटफॉर्म पे सब कुछ मिलेगा इस योद्धा बैच के जरिए। ठीक है, सो 3 इन 1 बैच है, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, बस इस पे फोकस करिए। जो मैं कंटेंट आपको पढ़ाऊंगी, जो मैं आपको आ, क्लास में जो भी आपको टेस्ट वगैरह लेती हूँ, PYQs कराऊंगी, ठीक है, मॉक टेस्ट कराऊंगी, जितने भी सेशंस मैं आप सबके लूंगी वो आपके लिए सफिशिएंट रहेंगे और आपका net jrf आराम से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, बस आपको मेहनत करनी है क्योंकि मैं भी मेहनत कर रही हूँ और आपको भी मेहनत करनी है मेरे साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट वाले सेशन की बात अगर मैं करूं, इस वाले पार्ट की बेसिकली अगर आप ये वाला जो बैच लेते हैं तो आप ले सकते हैं, एप्लीकेशन पे भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए सबसे पहले तो HN ADHYAYAN की। HN ADHYAYAN आप अगर टाइप करेंगे प्ले स्टोर पे तो आपको एप्लीकेशन मिलेगी, ठीक है। आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लिंक की चिंता मत करिएगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करेंगे इस वीडियो के अंदर तो आपको HN ADHYAYAN का जो एप्लीकेशन है उसका लिंक भी मिल जाएगा, तो आप डायरेक्टली वहां पे फिर आप चले जाएंगे प्ले स्टोर पे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जितने भी बैचेस हैं ऑनगोइंग, बहुत सारे बैचेस चल रहे हैं, नोट्स वाले बैचेस हैं, कुछ आपको अलग-अलग बैचेस जैसे ASSISTANT PROFESSOR के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, आप आ, कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, ugc net exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट बैचेस हमारे प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं, तो आप वहां से जाके देख सकते हैं और अपने हिसाब से कोई भी बैच आप ले सकते हैं जिसकी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। बेसिकली ये जो बैच है ये December batch के लिए है, क्योंकि इसको तीन महीने लगेंगे कंप्लीट होने के लिए है, ठीक है, जिसमें मैं आपको सब कुछ PYQs, mock test, test series सब कुछ आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे कराने वाली हूँ एप्लीकेशन पे, ठीक है। अस्सी से प्लस लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, दोनों ही लैंग्वेजेस में रहेंगे, बाइलिंगुअल रहेगा हिंदी और इंग्लिश, तो दोनों स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है और मतलब बेनिफिशियल है, ठीक है। सो, आपको कोई भी डाउट है आप ये जो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं और हमसे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं अबाउट ऑल द कोर्सेज, और साथ साथ आप एप्लीकेशन पे भी आपको अवेलेबल हो जाएगा जितने भी बैचेस हमारे चल रहे हैं, ठीक है। सो यस, एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आप इस पे भी टेन परसेंट लेना चाहते हैं, ठीक है, अगर आप इन बैचेस पे भी दस परसेंट एक्स्ट्रा लेना चाहते हैं तो आप एक कोड को यूज कर सकते हैं जो कि है P K nine three ninety three, ठीक है। पी के नाइन्टी थ्री एक ऐसा कोड है जिससे आपको, जैसे सपोज करिए सेवन नाइन्टी नाइन का कोई कोर्स है तो उस पे आपको दस परसेंट ऑफ के लिए यहाँ पे इस कोड को यूज करना है। डिफरेंट डिफरेंट जो कोर्सेज हैं वो कॉस्ट के अकॉर्डिंग है, ठीक है। जैसे फोर नाइन्टी नाइन का भी कोई कोर्स है, सेवन नाइन्टी नाइन का भी कोई कोर्स है, नाइन नाइन्टी नाइन का भी कोई कोर्स है, टू हंड्रेड का भी कोई कोर्स है। देखो कितने अफोर्डेबल प्राइसेस में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सारे कोर्सेज, तो आप जाकर देख सकते हैं। चलिए आज इंपॉर्टेंट टॉपिक पे मैं बात करने वाली हूँ। वो क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंटरव्यू में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं अगर आप ASSISTANT PROFESSOR के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, स्टेट के लिए कर रहे हैं, प्राइवेट के लिए कर रहे हैं, डीम्ड के लिए कर रहे हैं, ये जो है ना ये सबके लिए है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगर हम पहले पॉइंट की, तो सबसे पहले तो आपसे कोई भी इंटरव्यू में जाओगे आप लोग तो आपसे हमेशा ये पूछा जाता है कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ, ठीक है। देखो ये जो कॉन्सेप्ट है, मतलब ये जो क्वेश्चंस है ये आपसे वेरी कर सकते हैं। जैसे कि आप सबको पता है कि इन क्वेश्चंस को मैं जो आपको शेयर कर रही हूँ, जो जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आपसे आपको जो ये क्वेश्चंस मिलेंगे वो वेरी कर सकते हैं। हो सकता है कि आपसे कुछ क्वेश्चंस इसमें से पूछे और कुछ नहीं पूछे, तो ये चीज ध्यान रखना कि मैं आपको सिर्फ एक एक एस्टिमेशन बता रही हूँ कि क्या-क्या क्वेश्चंस आपसे पॉसिबिलिटी है कि पूछे जा सकते हैं और कहाँ-कहाँ से पूछे जा सकते हैं। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन तो आपसे पूछा जा सकता है कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आप ध्यान में रखिएगा, टेल मी अबाउट योरसेल्फ, मतलब अपने बारे में बताइए। ठीक है, टेल मी अबाउट योरसेल्फ, अपने बारे में बताइए। ठीक है ना, तो सबसे पहले तो अपने बारे में आपको पता होना चाहिए जो आपके सीवी में, जो आपके रिज्यूमे में नहीं लिखा है, जो आपके रिज्यूमे में मेंशन नहीं है, उसके अलावा कुछ बताइए। अब ये नहीं कि अपने आप, आपके फादर, आपके मदर क्या करते हैं, आपके बारे में पता करना चाहते हैं, बेसिकली आपके प्रोफेशनल एजुकेशन के बारे में, एक्सपीरियंसेस के बारे में, सॉरी एजुकेशन के बारे में, ठीक है, वो सब चीजों के बारे में यहाँ पर वो पता करना चाहते हैं। ठीक है, इंटरव्यूअर बेसिकली। सो यहाँ पर नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन है, यहाँ पर लिखा हुआ है tell me little bit about professional experiences. अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, सपोज करो आपने कहीं पढ़ाया है, किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में, किसी स्टेट यूनिवर्सिटी में, कहीं पे भी पढ़ाया है, तो आपके लिए, आपके लिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि आपका एक्सपीरियंस कितना है और क्या आपने उस वहां पे सीखा और क्या आपने, आपके क्या अनुभव हैं, बेसिकली क्या आपके अनुभव हैं वो हमारे साथ डिस्कस करिए। तो आपसे ये क्वेश्चन भी एग्जामिनर पूछ सकता है, ठीक, सॉरी इंटरव्यूअर पूछ सकता है। Next question, what would your background and experience strengthen this academic department. मतलब ये आप बताइए कि आपका क्या बैकग्राउंड है, ठीक है, आपका क्या अनुभव है इस पर्टिकुलर विभाग में जुड़ने के लिए, है ना। आप इस विभाग से तो जुड़ रहे हैं, बट आपका क्या बैकग्राउंड है और आपका क्या एक्सपीरियंस है एकेडमिक जो हमारा विभाग है, ठीक है, उसमें जुड़ने के लिए, एजुकेशन डिपार्टमेंट में जुड़ने के लिए आपका क्या एक्सपीरियंस है और क्या बैकग्राउंड है, वो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तीसरा क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, what are your current research interest, क्या आपके करंट रिसर्च इंटरेस्ट हैं। बेसिकली ये रिसर्च इंटरेस्ट वाला कॉन्सेप्ट जो आपसे पूछा जाएगा अगर आपने पीएचडी की है तो। देखो कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो पीएचडी वाले होंगे और कुछ होंगे जो नहीं कर, जिन्होंने नहीं किया होगा, ठीक है। अब देखो अगर आपने पीएचडी करोगे होगी तो आपसे ऑफ कोर्स आपसे उस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कि आपका थीसिस का टॉपिक क्या था, ठीक है, आपके रिसर्च पेपर्स कहाँ पे पब्लिश हुए, ठीक है, कौन कौन से रिसर्च पेपर्स आपने प्रिपेयर किए, क्या डेटा एनालिसिस में टेस्ट आपने यूज किया, ठीक है, सर्वे क्वेश्चनर किस तरीके से आपने फिल करवाया, है ना, या आपका कंक्लूजन क्या था, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस इस तरीके से पूछ सकते हैं, क्योंकि आपने ऑफ कोर्स पीएचडी की होगी तो आपको उस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। यस, अगर आपने पीएचडी नहीं की होगी तो उस केस में आपसे पूछा जाएगा कि बेसिकली आपके क्या एक्सपीरियंसेस थे प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में, प्रीवियस डिपार्टमेंट में, ठीक है, जो आपने प्रीवियस एजुकेशन में आपने जो किया था उसमें क्या आपका था पूरा बैकग्राउंड, पूरा एक्सपीरियंस आपसे पूछा जाएगा। साथ ही साथ आपके इंटरेस्ट से पूछा जा सकता है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं very very important concept that is subject related questions. देखो जो भी आपका स्पेशलाइजेशन है, जिस भी फील्ड से आप हो, चाहे आप कॉमर्स से हो, चाहे आप मैनेजमेंट से हो, चाहे आप हिंदी से हो, चाहे आप इंग्लिश लिटरेचर से हो, ठीक है, आप किसी भी स्पेशलाइजेशन में हो, आपसे ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा कि अपने विषय के बारे में बताइए। मतलब आपने विषय के जो आपसे रिलेटेड क्वेश्चंस है, विषय से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, वो आपसे पूछे जाएंगे और ये तो 110% पूछे जाएंगे, चाहे आपने पीएचडी की है और नहीं भी की है तो भी पूछा जाएगा, क्योंकि इसके लिए तो आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक है, इसी के लिए आप इंटरव्यू देने आए हो और इसी के लिए वो आप लोगों को सेलेक्ट करने वाले हैं, सही बात है, ठीक है। तो उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन जरूर से जरूर पूछे जाएंगे और टफेस्ट से टफेस्ट पूछे जा सकते हैं। तो इसीलिए अपने सारे सब्जेक्ट्स को प्रिपेयर करना है। अगर आपने ग्रेजुएशन में जो सब्जेक्ट्स लिया है वो भी पढ़ना है, ठीक है, not only your in your PhD, है ना, आपको सिर्फ और सिर्फ पीएचडी में या आपने ugc net में जितना पढ़ा है वो नहीं, आपने ग्रेजुएशन में क्या पढ़ा, आपने पीजी में क्या पढ़ा, आपने पीएचडी में क्या पढ़ा, ये सब कुछ पूछा जाएगा। ugc net से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, आपने वहां पे क्या पढ़ा, है ना। तो बेसिकली आपका जितना भी एजुकेशन जर्नी है उससे कुछ भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है सब्जेक्ट रिलेटेड। तो इसके लिए तो आप प्रिपेयर्ड रहना, और ये तो 110% ये पूछे ही पूछे जाते हैं, क्योंकि इसी के लिए बेसिकली वो आपको सेलेक्ट कर रहे हैं, आपकी नॉलेज को जज करने के लिए, ठीक है। एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है अगर आपने पीएचडी नहीं किया है, ठीक है, अगर आपने net jrf क्वालिफाई किया लेकिन आपने पीएचडी नहीं की है तो रीजन पूछा जा सकता है कि क्यों अभी तक आपने पीएचडी नहीं की है। तो आपके पास एक वैलिड रीजन होना चाहिए, ठीक है, या तो आप जॉब में हो या आप कुछ एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या कुछ भी, है ना, तो आपने इसीलिए पीएचडी नहीं की है, तो एक रेलिवेंट आंसर आपके पास होना चाहिए, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, इफ यू हैव डन, अगर आपने पीएचडी किया है, ठीक है, सो आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, विषय के बारे में क्वेश्चंस पूछा जा सकता है, आपका क्या विषय है, ठीक है, क्या उद्देश्य था उसका, जो आपका ऑब्जेक्टिव था, मतलब जो आपने थीसिस बनाई उसका क्या ऑब्जेक्टिव था, क्या डेटा कलेक्शन मेथड्स आपने यूज किए, क्या एनालिसिस में आपने टेस्ट यूज किया, है ना। तो ये सारे कॉन्सेप्ट्स, ये सारे टॉपिक्स आपसे पूछे जा सकते हैं, तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरी बात आप ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपसे डेमो, डेमो आपसे लिया जाएगा। आपका डेमो टॉपिक होना चाहिए और वो टॉपिक ऐसा होना चाहिए जो ना ही इजीएस्ट हो, ना ही इजी हो और ना ही आपका हार्ड हो, मतलब एक मीडियम लेवल पे होना चाहिए, क्योंकि आपसे 5 से 10 मिनट का डेमो आपसे वो लेते ही लेते हैं और उसमें ये जज करते हैं कि आपका जो स्किल है, जो आपके पढ़ाने का तरीका है, वो किस तरीके का है, ठीक है, क्या उनको ये लगता है आप अच्छे से पढ़ा पाएंगे सबको या नहीं, ठीक है। तो वो डेमो वीडियो ही आपका मेन इंपॉर्टेंट फोकस रहेगा आपके सिलेक्शन का। आई होप कि आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। आपको ये क्वेश्चंस प्रिपेयर करके जाने हैं। बहुत सारी वैकेंसीज आ रही हैं, आप सब देख लीजिए।
बहुत सारी वैकेंसीज अभी अपकमिंग में आएँगी, बिहार में, बिहार की वैकेंसीज आ रही हैं, अलग अलग स्टेट्स की वैकेंसीज आ रही हैं, पीएचडी के लिए वैकेंसीज आ रही हैं। तो ये जो क्वेश्चन आ रहे हैं पीएचडी में भी आएँगे। बस पीएचडी में आप दे, देखिएगा कि आपसे रिसर्च आर्टिकल्स के बारे में पूछा जाएगा, थीसिस आपने जो बनाया है, आपने जो प्रपोजल तैयार किया है बेसिकली, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, ठीक है। तो वो ध्यान रखिएगा। बाकी आपसे देखो सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चंस वहां पे भी पूछा जा सकता है, तो पीएचडी के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगर आप ASSISTANT PROFESSOR बन रहे हो तो इसके लिए भी ये क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। होप आपको वो कॉन्सेप्ट अच्छे से बहुत समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब बात करते हैं पांच इंपॉर्टेंट रिसर्च क्वेश्चंस की जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप पीएचडी कर रहे हैं या ugc net exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ugc net exam के लिए कर रहे हैं, पीएचडी के लिए कर रहे हैं, ASSISTANT PROFESSOR के लिए कर रहे हैं, तो आपके लिए ये रिसर्च के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सबको पता है रिसर्च जो है, शोध जो है, वो आपके सब्जेक्ट जो है ये वाला, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है अगर आप पीएचडी भी कर रहे हैं या फिर नेट का एग्जाम भी दे रहे हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला question, the first step of the research is, पहला स्टेप, शोध का पहला चरण क्या है, ठीक है। सेलेक्टिंग द प्रॉब्लम, समस्या का चयन करना, सेलेक्टिंग अ प्रॉब्लम, समस्या को खोज करना, फाइंडिंग अ प्रॉब्लम, समस्या का पता करना, या फिर आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, समस्या को पहचानना। सो, पहला स्टेप यहाँ पर क्या हो जाएगा? पहला स्टेप आप यहाँ पर क्या फाइंड आउट करते हो कि आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम। पहला स्टेप जो होता है रिसर्च का वो ये होता है आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम। प्रॉब्लम बताइए कहाँ पे प्रॉब्लम है, किसके ऊपर आप रिसर्च कर रहे हो, समस्या को पहचानना, ठीक है ना। सबको समझ में आ गया होगा, होप सो। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कोई भी डाउट रहता है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। किसी से भी रिलेटेड कॉन्सेप्ट आपको पता करना है, पूछना है, कोई आपको टॉपिक पढ़ना है, वो आप मुझे बता दीजिएगा पेपर वन में, मैं आपको वो पढ़ाया करूंगी, ठीक है। तो कमेंट डाउन आप जरूर करिएगा इस वीडियो के नीचे। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। The study in which the invigilator attempts to trace an effect is known as, मतलब ये एक ऐसा अध्ययन है जिसमें जांच कर, करता जो है, जो जांच कर रहा है, जो इन्विजिलेटर है, वो किसी प्रकार, किसी प्रभाव का पता करने के लिए प्रयास करता है। तो इस रूप को हम क्या कहते हैं, या इस रिसर्च को हम क्या कहते हैं, शोध को हम क्या कहते हैं, ठीक है। क्या उसको सर्वे रिसर्च कहते हैं, क्या सम्मेटिव रिसर्च कहते हैं, हिस्टोरिकल या फिर एक्सपोज, मतलब ठीक है। तो ये सारे हमारे आ जाएंगे, सर्वेक्षण अनुसंधान, योग्यात्मक, ठीक है, ऐतिहासिक या फिर पूर्वव्यापी, बताइए। सो यहां पर आंसर आ जाएगा आंसर नंबर डी, डी आ जाएगा एक्सपोज, मतलब पूर्वव्यापी, मतलब यहां पर जब वो इंसिडेंट हो जाता है, ठीक है, ये होता है इफेक्ट से कॉज, इफेक्ट से कॉज, मतलब देखो वो इफेक्ट हो चुका है, खत्म हो चुका है, वो इंसिडेंट खत्म हो चुका है, उसके बाद कॉजेस क्या हैं वो आपको फाइंड आउट करने हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी कोविड वैक्स कोविड वैक्सीनेशन हम सबने लिया, ठीक है। कोविड वैक्सीनेशन होने के बाद, लगाने के बाद बहुत सारी हेल्थ इश्यूज आई हैं लोगों को, ठीक है। बच्चों में बहुत ज्यादा हेल्थ इश्यूज देखी गई हैं, हार्ट अटैक्स के रेट बहुत बढ़ गए हैं। तो अब आप देख रहे हो ये सब कोविड वैक्सीनेशन के बाद ही हुआ है। तो कोविड वैक्सीनेशन हो गया है, समाप्त हो गया है, अब उसके कॉजेस क्या हैं, हेल्थ इश्यूज आए लोगों के अंदर, ठीक है ना। उसके बाद वाला प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च, मतलब पूर्वव्यापी अनुसंधान, ठीक है। Next question is fundamental research reflects the ability to, मौलिक शोध, जो मौलिक शोध है उसको हम क्या कहते हैं, उसकी क्षमता क्या है, सिंथेसाइज न्यू आइडियाज, नए आदर्शों का आ, संवेलन करना, ठीक है। नेक्स्ट एक्सपाउंड न्यू प्रिंसिपल, नए सिद्धांतों का व्याख्यान करना। Evaluate existing material concerning research, मतलब शोध की संबंधित, शोध से संबंधित मौजूदा सामग्री का मूल्यांकन करना, या फिर स्टडी करना लिटरेचर रिगार्डिंग द टॉपिक्स, ठीक है, विभिन्न विषयों विषयों पे संबंधित मौजूदा साहित्य पर अध्ययन करना। तो अगर फंडामेंटल रिसर्च की अगर आप बात करो, या बेसिक, इसको हम बोलते हैं, बेसिक भी कहते हैं इसको, हम प्योर भी कहते हैं और इसको फंडामेंटल भी कहते हैं। तो पहला जो रिसर्च पहली बार जिसने ये डेवलप किया है, जो जिसने पहली बार डेवलप किया है रिसर्च, उसे हम बोलते हैं फंडामेंटल, मतलब प्योर है, उससे पहले किसी ने उस पर काम नहीं किया। जैसे आप बोल सकते हैं न्यूटन ने लॉ बनाया, न्यूटन ने लॉ बनाया। आप रिसर्च में, सॉरी, आप टीचिंग में देख सकते हैं रीइंफोर्समेंट, रीइंफोर्समेंट किसने बनाया है ना, बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं। देखो जीन पिगेट ने क्या दिया, कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी दी, ठीक है। तो पहली बार जिन्होंने भी थ्योरी दिया है उसको हम कहते हैं फंडामेंटल रिसर्च। उन्होंने क्या किया होगा, नए सिद्धांतों का व्याख्यान किया होगा, है ना, नए नए सिद्धांत सिद्धांत बनाए होंगे, तो नए प्रिंसिपल्स को उन्होंने डेवलप किया। आंसर हो जाएगा यहाँ पर second option. Next question, research क्या है, रिसर्च का मतलब क्या है, वैसे शोध क्या होता है, re plus search. Re plus search मतलब जब हम बार बार रिसर्च कर रहे हैं अगेन एंड अगेन, ठीक है, बट यहाँ पर ध्यान रखिएगा हमें बेस्ट ऑप्शन को चूज करना है, ठीक है, यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन को चूज करना है। बार बार हम खोज कर रहे हैं, वैसे ये है पॉइंट, बट इससे बेटर ऑप्शन हमारे पास है यहाँ पे, ध्यान से देखिए। Finding a solution to a problem, ठीक है, प्रॉब्लम को फाइंड करना ही रिसर्च नहीं है बस, ये भी गलत है। Working on a scientific way to research, to search for a truth of the any problem, सच्चाई को, कोई भी समस्या है उसकी सच्चाई का खोज करना वैज्ञानिक तरीके से, वैज्ञानिक तरीके से मतलब पूरे पूरे एक्सपेरिमेंट्स के साथ, पूरे इन्वेस्टिगेशन के साथ यहाँ पर सच्चाई की खोज करना, वो हो जाता है आपका रिसर्च।
ठीक है, नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए। A common test in the research demand priority on. Common test क्या है रिसर्च में? रिलायबिलिटी, यूजेबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी या फिर ऑल ऑफ एबव। शोध का जो परीक्षण है उसमें क्या अधिक प्राथमिकता का आवश्यकता है, मतलब सबसे ज्यादा प्रायोरिटी बेस है, विश्वसनीयता होना चाहिए, ठीक है, यूजेबिलिटी मतलब जब आप प्रयोग कर रहे हो, ठीक है, कोई भी यूज कर रहे हो कोई भी चीज, उसके बाद ऑब्जेक्टिविटी, वस्तुनिष्ठा या फिर ऑल ऑफ एबव। तो यहाँ पर ऑल ही आ जाएगा, सब इंपॉर्टेंट है अगर आप कोई भी टेस्ट करते हो, ठीक है, शोध में कोई भी आप टेस्ट करते हो तो उसमें सारे ही पॉइंट्स यहाँ पे रेलिवेंट हो जाएँगे। सो आई होप कि आपको यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा आज के सेशन का, ठीक है। सो कोई भी डाउट है आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं कमेंट करके, ठीक है। एंड अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much everyone.